सुहना खन विकासेवन पंच्वाइथ अदिकारी की दिशा नर्देश अनुसाई ग्राम पंचाथ सर्पंच द्वारा पंचाथी जमीन पर अवैद रूप से कब्जा करने वाले लोगों को नोटिस जारी किये जा रही है और पंचाथी जमीन को कब्जा मुक्त करने के लिए कहा जा रहा है इसी कड़ी में ग्राम पंचात सिलानी के सरपंच द्वारा पंचाती जमीन के निशान देही कराने के बाद अवैद रूप से पंचात के जमीन पर कबजा करने वाले 20-25 लोगों के लिए नोटिस जारी किये गए लेकिन सोशल मीडिया पर इसका वीडियो गलत वाइरल किया गया जिस वीडियो का खंडन करते हुए सुहना खंड विकास एवं पंचात अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि यहाँ विभा की रूटीन की प्रक्रिया है जो कि समय समय पर पंचात की जमीनों पर कबजा करने वाले लोगों के लिए नोटिस जारी करती रहती है और अवयद अतिकर्मन को खाली भी कराती है लेकिन सिलानी गाओं के अंदर जो सौ नोटिस देने का फेक वीडियो वाइरल किया जा रहा है वहाँ जूटा है इंग्रोच्मेंट के लिए हमारे कुछ गाओं में नोटिस दिये गए है जैसे कि गाओं सिलाणी है और दमदमा है अर्चंपुर है अरियेडा है जैसे रूटीन में जो नोटिस दिये जाते हैं सिलानी गाओं में बता रहे हैं कि सो नोटिस दिये गए हैं कि यह ख़बर गलत है लगबग 20-25 नोटिस दिये गए हैं जो कि पहमाईश ही थी बीपेल कलोनी की और पंचायद की जबीन की लिए तो जिन लोगों ने बीपेल कलोनी में अपने घर आगे बेच रखे हैं या फिर पंचायद की जमीन पर कबजा करके कुछ लोग बैठे हैं तो उन्हीं कोई नोटिस दिया गया है ऐसा कुछ नहीं है कि सो नोटिस दिये गए हैं लगबग 20-25 रूटीन में जो नोटिस आते हैं बस उतने ही नोटिस गया है जस पर कोई भी व्यक्ति अपने व्यूज बढ़ाने के लिए किसी भी जूटे वीडियो को बिना अधिकारिक पुष्टी किये वाइरल कर देता है दरसल सोशल मीडिया पर वाइरल किया गया ये वीडियो सिर्फ लोगों में जूटी अपवा फिलानी का काम करता है इसलिए इस तरह के वीडियो पर यकीन न करें और अधिकारिक पुष्टी किये गए वीडियो पर ही यकीन करें हर्याना वर्दान के लिए सोना से समवाद दाता विश्वाल राघव की रिपो देश वा प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हर्याना वर्दान चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वा शेयर करें